What's up guys, welcome back once again. दोस्तों क्या हो अगर आपको एक अनमोल पत्थर मिल जाए जो आपको हमेशा के लिए अमर कर दे या फिर आप जिस चीज को छुए वो सोना बन जाए काहनी शुरूर होती है स्कालेट नाम की लड़की से जो कि इसी पत्तर की दालाश में क्योंकि हमेशा से उसे यकीन रहा है कि इराक की गफाओं में ऐसा कुछ आज भी मौजूद है इसलिए वो इल्लीगल तरीके से कबाला नाम की गाओं में जाथ जहाँ पर ऐसी कई गुफाय मौजूद है लेकिन कुछी दिर बाद वहां की सरकार उन सारी गुफाओं को खतम करने वाली है इसलिए उससे पहले स्कालेट को ये काम करना पड़ेगा जिसके लिए वो रेजा नाम के आदमी की मतल लेती है क्योंकि एक गुफा का रास्ता उसके घर से होकर गुजरता है लेकिन वहां उनके सामने कई सारी मुसीबते आती है सबसे पहला ये है कि बीच में उनके सामना इराकी सैनिकों से होता है जो कि कई जगाओं पर बैठे हुए है और दूसरा ये कि उनके पास समय की बहुत कमी है क्योंकि किसी भी समय एरिस्ट्राइक हो सकती है अगर वो समय से पहले बहाँ निकले तो अंदर मलबे में ही दबकर मारे जाएंगे अब वो जैसे दैसे अंदर चली जाती है जहां उसे चारों और सिर्फ अंधिरा मिलता लेकिन जब वो अपनी टार्च को आन करती है तो उसके होशी उड़ जाते है लेकिन तब ही एर स्ट्राइक होने लगती है तो रेजा उसे छोड़ कर वापस बाहर जा जाता है लेकिन वो वही मौज होती है और उन सारी चीज़ों को कैमरा में रिकॉर्ड कर लेती है और फिर वापस आने लगती है लेकिन तभी बीश में उसे एक इंसान की लाश लटकी भी दिखती है जोसे देखकर वो हैरान रजाती है पर ये लाश किसकी है ये आपको थोड़ी दिर में पता चल जाएगी अब बहाने पर रेजा सकालेट से कहता है कि जो भी प्लामस स्टोन को ढूनने के लिए इन गफाओं में जाता है वो हमेशा वही मारा जाता है जो लाश तो में नीचे मिली थी वो तुम्हारे पिताजी की थी उन्होंने भी कुछ ऐसा ही सोचा था कि वो पद्धर को ढून लेंगे और अमर हो जाएंगे लेगन रियालिटी में ऐसा कुछ नहीं हुआ इसलिए बहता रहा कि तुम भी यहां से चली जाओ और उस स्टोन को अपने ख्याल से अपने जहन से निकाल दो लेगन यहां स्कालेट के अंदर एक अलग ही जुनून था वो कैसी भी करके इस गुत्थी को सुलजार के रहेगी अब सीन शिफ्ट होके पहुचता है पारिस में जहां बेंजी नाम के एक और किरदार से रूबर होते हैं जो स्कालेट के साथ ही रहता और इस स्टोन को खूजने की डॉकुमेंटरी रिकॉर्ड कर रहा है वो उन सारी चीजों को शूट करता है जो स्टोन से रिलेटेड हो सकती है वो इस स्कालेट उसे बताती है कि मैं युनिवर्सिटी ओफ लंदन में हिस्ट्री की प्रोफेसर हूँ ये काम पहले मेरे पिता किया करते थे उनके जाने के बाद मैं उनके काम को अंजाम दे रहे हूँ तब बेंजी उसे पूछता है कि तुम्हें इस प्लामस स्टोन के बारे में क्या जानती हो वो बताती है कि ये स्टोन बहुत ही खास है जो किसी भी धातु को गोल्ड यानि की सोने में बदल सकता है और जिसके पास भी ये स्टोन रहेगा वो हमेशा जिन्दा रहेगा यानि की अमर लेकिन आज तक ये किसी के हाथ नहीं आया सिवाए उसके जिसने से बनाया था वो भी तक्रीबन 600 साल पहले अब दोनों पैरिस में बने एक घर में जाते हैं जो असल में निकोलस फ्लेम का हुआ करते था तक्रीबना से 600 साल पहले और उन्होंने ये स्टोन मनाया था फिर उसे एक गुफा में जाकर चुपा दिया जिसे आज तक कोई ढूल नहीं पाया अब वो लोग अंदर जाते हैं वा निकोलस की कबर पर लगे एक पथर मिलता है इसमें उन्हेंने खुद लिखा था कि वो स्टोन कहां चुपा है लेकिन इस भाशा को कोई समझ नहीं पाता इसलिए स्कालेट अब अपने एक दोस्त जियोर्ज के पास जाती है जो की बहतरीन ट्रांसलेटर है लेकिन वो जादा किसी लिए काम नहीं करता और खास कर तो स्कालेट के लिए क्योंकि पिछ्टे साल उसकी वज़े से जियोर्ज ने कई साल टर्की के जेल में बिता दिये पर वो से बताती है कि मुझे रोज मिल गया है यह सुनके वो हैरानी से करता कि क्या तो मिराग गई थी वहाँ जाना पता है ना कितना खत्रा है लेकिन स्कालेट उसे कहती है कि मुझे तुम्हारी मदद चाहिए मुझे एरमिक भाशा समझनी है और फिर उसे पूरी कहानी बताती है तो जियॉर्ज हा कर देता है पर वो उसकी मदद सिर्फ ट्रांसलीट करने में कर सकता है अब वो लोग उसी रात फिर से उसी जगां पर जाते है लेकिन ये लिखावट तो जियॉर्ज को भी समझनी आती तब इसकालेट कहती है कि शायर इसके पीछे कुछ लिखा हो क्योंकि उस पर एक तस्वीर बनी थी जिसमें एक आदमी चाभी को पीछे उठा कर चल रहा था अब जो वो पत्थर को पलटते हैं तो वहाँ भी कुछ नहीं मिलता लेकिन यहां वो अपना दिमाग लगाती है और उसके उपर एक कैमिकल डालती है जिसी कि उसे कुछ दिखाई दीता यह असल में उसे स्टोन तक पहुशने का नक्षा था जो किसी ने जान बूश कर मिटा दिया था क्या पता ऐसा निकोलस ने खुद क्योंकि उसे यकीन था कि आने वले समय में कोई न कोई उसे ढूनी लेगा पर क्या वो सच में लोगो को अमर कर देता है अगर ऐसा होता तो निकोलस कभी नहीं मरते तो देखते हैं कि आगे आखिर इसके पीछे की कहानी क्या है अब उस नक्षे की फोटो ले लेता है और बाहर आ जाते है जहां पर George उसे समझने लगता है तब जाकर उसे समझाता है कि Plalmas Stone इराक मेंने बलगी पैरिस में है और इस नक्षे में Hellgate का जिकर है और कई लोगों का मानना है कि hell gate यानि कि नर का दोर हमारी धर्दी के नीचे ही है 700 feet नीचे तब उसे याद आता है कि यहां तकरीबन 680 feet नीचे किसी सुरंग की बात हो रही है लेकिन वहाँ जाना ना मुंकिन है तब इसकालेट कहती ही कि हम जहां पे ख़ले है उसके नीचे हजारों सुरंगे है रोमन जाहो तो हम वहाँ जाकर इस बारे में जानकारी निकाल सकते है लेकिन जियोज मना कर देता है कि क्यों अपनी जान ख़त्रे में नहीं डार सकता इसलग वह एक टूरिस बनके वहाँ जाती है और उस सुरंग के चार ओर देखने लगती है जहां पर हमें कंकालो का धेर मिलता है जो रोमन इंपायर के सैनिको का था वो यहां किसी जमाने में आये थे लेकिन न जाने किनी वजाओ से वो सम मारे गए इसकालेट को वहाँ पे निकोलस की कबर से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें मिलती है जिसके साइड में एक डोर भी था उसके उपर लिखा था कि यह कं है वो तुम्हें क्लब में जाकर पैपीलियन नाम के आदमी से मिलना होगा अब वो इसके आगे कुछ और कह पाती ही कि तब तक वो गाइड वहाँ आ जाती है जो उसे चलने को कहती है लेकिन जब दुबारा इसकालेट उस लड़की को देखती है तो वहां से गायब हो चु जिससे वो सारी कहानी सुनाते हैं पर पैपीलियन कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है मैं वहां कई बार जा चुका हूँ मुझे वहां ऐसी कोई चीज नहीं मिली है तुम जूट बोल रहा है लेकिन इसकालेट कहती है कि मुझे पूरा यकीन है वहां पर वो स्टोन और अर्बो का खाजाना मौजूद है अगर हमें वो मिल गया तो उसमें से 50% दुमारा होगा अब खाजाने का नाम सुनकर वो फॉरण हां कर देता है अगली दिन हम पैपीलियन की टीम के साथ दो और लोग भी देखते हैं जिसमें एक उसकी गल्फरेंड क्लारा और जन थे यानि कि अब उटल 6 लोग हो गयें और जो उस गुफा में जाएंगे लेकिन यहां पर जॉर्ज नीचे जाने से मना कर देता है क्योंकि उसने पहली मना किया था कि अब यहां से वापस जाने लगता है अब बचे हुए लोग उसी रास्ती से आगे बढ़ते हैं जहां पर पैपिलियन और उसके लोग पिछली बार गए थे वो जाकर एक टनल में खतम होता है लेकिन तभी वहां पर पुलिस वाले आ जाते हैं जिनकी वज़े से जॉर्ज को भी इनके साथ ही अंदर जाना पड़ता है लेकिन यह किसी तरह से पुलिस वालों को चक्मा देकर वहां से अंदर घुज जाते हैं यहां बहुस केव की दिवारों पर पैपेलियन नाम को लिखा हुआ देखते हैं यह पैपेलियन की पुरानी आदत है जहां पर भी वो जाता है वो अपना नाम लिख देता है वो आगे बढ़ते हैं जहां बैंजी को सारी चीज़े रिकॉर्ड कर रहा था वो इसक कुछ अजीब और डरामने से लोग दिखते हैं जो किसी तरह का ritual कर रहे थे उसमें वो लेडी भी मौझूद थी जो George को कलब में बार बार दिख रहे थी लेकिन पैपीलियन कहता है कि ये सब पागल है ये सब यहाँ पर आते रहते हैं क्योंकि वहाँ लोगों की एक अंकाल पड़े थे और वो रास्ता बहुत ही छोटा था और वो दूसरे रास्ते से चलने को कहता है क्योंकि उसका दोस भी वहाँ गया था और कभी वापस नहीं आया पैपेलियन जो रास्ता बताता है वो असल में हड़ियों के उपर से होकर गुजरता है और ऐसा करने में बेंजी बहुत डरता है इसकालेट भी मना करती है लेकिन जियोर्जियों से समझाता है और कहता है कि वो जो कह रहा है हमें वो करना चाहिए क्योंकि वो पहले कई बार यहां पर आ चुका है अब सभी उसके बास से सैमत होते हैं और फिर पैपेलियन के बताएवे रास्ते से ही आगे बढ़ते है लेकिन बेंजी कैमरे के साथ सबसे पीछे रहता है और वो वहीं अटक जाता है उसका साइस बड़े होने के कारण वो उपर नहीं आ पा रहा था जिसके वज़े से उस जगह के सारे कंकाल नीची गिर जाते हैं पर वो सही सलामत था अभी उस जगह पहुँच जाते हैं लेकिन यहां सब देखते हैं कि असल में यह वहीं आ गए है जहां पर इन्होंने शुरुआत की थी तब पैपिलियन कहता है कि यह मुमकीन ही नहीं है मैं जब यहां आया था तो ऐसी कोई भी चीज नहीं थी वेल अब उन्होंने मजबूरन उसी शॉटकर टास्ते से जाना पड़ता है जहां से पैपिलियन जाने से मना करा था पर इसी दोरान उन्हें उसी जगाँ पर पैपिलियन का नाम लिखावा मिलता है यह देखकर वो पूरी तरह से दंग रह जाता है क्योंकि आज से पहले इस जगाँ पर वो आया ही नहीं है तो फिर ये नाम किस ने लिख दिया ये सारी जोते देखकर वो सभी confused थे तभी उन्ने एक phone ring की आवाज आती है तो George बताता है कि हम उसी जगाँ पर खड़े हुए हैं जहाँ पर सालों पहले एक शहर हुआ करता था लेकिन उस भुकम के बाद सब कुछ बरबाद हो गया लेकिन उसके बाद सभी phone lines निकाल ली गई तो फिर ये phone किसका है वहाँ उन्हें एक और चीज मिलती है जो कि पियानो था जिसे देखकर George बताता है कि मेरे छोटे भाई के पास भी ऐसा ही कुछ पियानो वा करता था लेकिन उसमें कभी भी A8 की नहीं चलती थी जिसी कि हम हमेशा परशान रहते थे तो उस पियानो में वही की को play करता है लेकिन वह काम नहीं कर रही थी और उसे देखकर उसके wrong टे खड़ी हो जाते हैं कि ये कैसी हो सकता है तो दोस्तों जहां तक मुझे लगता है कि ये जगा कुछ शक्तियों के वश में है और वो इन्हें वही चीज़े दिखा रही है जो ये देखना चाहते है विलब वो लोग और आगे बढ़ते हैं लेकिन वो फोन रिंग अभी भी कर रहा था पर हैरानी की बात ये थी कि वो बस सकालेट को सुनाई दे रहा था इसलिए वो उसके पीशे जाती है और उसे एक जगाँ पर वो फोन रखावा मिलता है जब उसे उठाती है तो एक आदमी कहता है कि मैंने तुम्हारा कितना वेट किया तुम क्यों नहीं आई अब इस कालेट दंग रह जाती है क्योंकि ये आवाज उसके डैड की थी लेकिन वो तो मर चुके है तभी दूसरी और हमें पता चलता है कि उन लोगों को एक दरार के पीछे एक शक्स मिलता है ये वही था जो सालों पहले उस रास्ते से यहां पर आये था बाहर के लोगों ने सूचा कि ये मर गया लेकिन ये आदमी अभी भी जिन्दा होता है अभी आदमी फ्रेंच में बोलता है कि तुम लोग को यहां नहीं आना चीए था इसका नाम मोल होता है लेकिन मोल को देखकर सबसे ज़्यादा पैपिलियन हैरान था क्योंकि कोई आदमी इतने सालों तक बंद केव के नीचे कैसे जिन्दा रह सकता है ये कैसे मुम्किन है तभी मोल कहता है कि मुझे पता है कि तुम लोग यहां क्यों आयो ये बोल कर वो जाने लगता है पर सभी उसके पीशे बागते हैं फे एक जगां पर रुकते हैं और वो सभी से कहता है कि ये बाहर जाने का रास्ता है पर ये बात जियोज को बहुत अजीब लगती है क्योंकि अगर उसे बाहर निकलने का रास्ता पता था तो वो बाहर क्यों नहीं गया आस तक वलब सभी एक एक करके उस रास्ते पर आगे बढ़ते हैं तो उन्हें वाँ एक कुवा मिलता है जो कि बहुत ही गहरा था लेकिन उसमें कोई पानी नहीं था अब सभी एक एक करके नीचे जाने लगते हैं उसी में बेंजी को चूट भी लग जाती है लेकिन यह जैसे तैसे नीचे पहुँच जाते है इक रास्ता और छोटा होता जा रहा था तब ही एक तीज आवाज आती है जिसे सबी हिल जाते उसी दुरान कैमरा में एक छोटा बच्चा कैप्चर होता है क्या यह जियॉर्ज का छोटा भाई है या फिर कोई और यह था हमें नहीं पता वो और अंदर जाते हैं लेकिन यहां रास्ता खतम हो चुगा था तब इसकालेट देखती है कि वहाँ पर एजिप्शन में कुछ पिच्चर्ज बनी है उसे याद आता है कि फैरोज जो कि एजिप्शन के किंग होते हैं वो अपनी टॉम को कैसे चुपाते थे तो बिसिकली यहां पर एक पहली होती है इनके आगे का रास्ता बताएगी उन्हें एक पत्थर दिखता है जो कि साथवे नंबर पर था और जब उसे हटाते हैं तो उन्हें वहाएं गुफा मिलती है जिसके अंदर एक लाश पड़ी होई थी और यह उसी शक्स की लाश थी जिसने उसे स्टोन को बनाया था यानि कि निकोलस फ्लेमल और यही वजाए कि वो लाश आज भी ऐसे पड़ी होई है बिना सड़े हुए गले हुए क्योंकि उसने उस स्टोन को इस्तेमाल किया था अब वहाँ उन्हें उस पत्थर पर कुछ लिखा हुआ मिलता है कि अगर आपको स्टोन तक पहुशना है तो अंधीरे में रोशनी का पीशा करो सभी अपनी लाइट बन करते हैं और फिर उन्हें एक रोशनी मिलती है वो उसे फॉलो करते हैं जो पानी के अंदर जा रही थी जैसे ही वो उस पानी की दूसी तरफ से बाहर आते हैं उन्हें वो खजाना मिल जाता है जिसकी तलाश में वो यहाँ आये थे सभी बहुत ही खुश थे अब वो अमीर बन चुके थे और सबसे अनमौल चीज वो स्टोन भी यहां मौजूद थी और इन्हों उन दिवारों में वो प्लामस स्टोन भी गलावा मिलता है जिसे सकालेट निकाल ले थी लेकिन उसके दिमाग में बस एकी चीज चल रही थी कि हमें इतनी आसानी से यह स्टोन कैसे मल गया इसकी बीचे जरूर कोई चाल हो सकती है तब ही पहले इन खुशी के मारे उस खजाने के दरवाजे को खोल देता है और यहां वो कर देता है एक बहुत बड़ी खलती क्योंकि यह एक ट्राप था वो गेट को तोड़ते हैं उसके उपर की दिवारे डह जाती है और इसमें कई लोगों को चोट भी आती है लेकिन तब ही वो नोटिस करते हैं कि मॉली उन्हें कहीं दिखाई नहीं दे रहा है यानि कि वो सच में एक वहम था इन सबी का ऐसा कोई भी चीज एक्जिस नहीं करती वो कपका मर चुका है पर वहीं दूसरी और पत्थर गिनने के वज़े से इनके एक साथी के हाथ में चोट लग जाती है तो सकालेट वहाँ उस स्टोन को घिस देती है जिसी कि वो ठीक हो जाती है अब इससे ये तो साबित हो गया था कि वो पालमस स्टोन और निकोलस की सारी थियोरी सच्ची थी अब जब वो और आगे बलते हैं तो उन्हें कुछ चीजें लिखियों मिलती है जैसे कि तुम्हें यहां कर गल्पी कर दी है अब तुम्हें अंधिरे के राज में परवेश करना होगा तो इसका साफ मतलब था कि इनका सामना अब नर के दरवाजे से होगा सभी एक छोटी सी सुरंग की मदद से आगे बलते हैं लेकिन यहां अब इनके साथ ही वही चीजें सेम होने लगती है लेकिन रिवर्स मोड में जैसे कि इन्हें निकोलेस की लाशी जगा एक बार फिर से मोली दिखाई देता है जब एक साथी उसके पास जाता है तो मोली उसे बुरी तरह से मार डालता है और तुरंट वो गयब हो जाता है सकालेट उस्टोन को फिर से यूस करती उसे जिन्दा करने की लेकिन ऐसा हो नहीं पाता क्योंकि वो मर चुकी थी मतला मरे वे लोग जिन्दा नहीं हो सकते सिर्फ जखमी लोगों को इस टोन से ठीक किया जा सकता है लेकिन यहां इनके लिए और मुसीबते बढ़ना शुरू हो जाती है सभी को अब डर लगने लगाता अब वो सभी अपने साथी की बॉड़ी को छोड़ देते हैं और फिर उसी जगाँ पर पहुँच जाते हैं जहां पर मॉली उन्हें लेकर गया था उसको है के पास लेकिन 29 बारी बेंजी को कलब वाली लड़की दिख जाती है जो उसे धका देती थी है और वो सीधा उपर से नीचे गिरता है जिसमें उसकी जान चली जाती है अब इनके साथ वही चीजे हो रही है जो इन्हें डरा सके जैसे कि कुछ कंकालों के पीछे जियॉर्ज को उसका छोटा भाई दिखता है लेकिन स्कालेट उसे समझाती है कि सच नहीं है ये टनल में बहुत सी बुरी शक्तिया है जो हमारे अंदर के डर को बाहर ला रही है जिसे हम घबरा जाए तब ही उन्हें किसी की चीखनी की आवाज सुनाई देती है वो करीब जाते है तो उन्हें वहाँ एक जलती होई कार दिखती है जिसके अंदर वही ललका बैठा हुआ था जिसने सकालेट से कहा था कि जा कर तुम परपीलियन से मिलो लेकिन याप परपीलियन बार बार कहने लगता है कि इसमें मेरी कोई गल्दी नहीं है मैंने कुछ भी नहीं किया लेकिन तबी ना जाने कैसे वो उस कार के करीब खिशने चला जाता है अब सभी उसे रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन ऐसा हो नहीं पता वो कार के अंदर बैठा लटका उसे खीश लेता और कार गाइब हो जाती है तब उसके साथ ही देखते हैं कि वो जमीन के अंदर धसा हुआ है, वो उसे बचाने की कोशिश करते हैं लेकिन तब तक वो जमीन के अंदर जा चुका था अब यहां बचे हैं सिर्फ तीन लोग, जन कहता है कि हमें कैसी भी करके यहां से बहार निकलना होगा, लेकिन तब यह एक अजीब सी चीज आकर George के गली पर हमला कर देती है, जिसे वो घायल हो जाता है, तब Scarlet Stone का इस्तेमाल करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता, वो हैर को साफ करती है, लेकिन वहां उसे खुद का ही चेहरा दिखाई देता, यानि कि ऐसी कोई चीज है ही नहीं, ये तो बस एक वहम था, एक चलावा था, ऐसी कोई physical stone मौझूद नहीं है, सारी शक्तियां तो Scarlet के अंदर आ गई है, क्योंकि उसने उस fake stone को इस्तेमाल किया था, लेकिन अभी तक उसने जो भी पाप किया या फिर जो भी guilt उसे accept नहीं कर पा रही है, इसलिए वो उन शक्तियों का इस्तेमाल नहीं कर पा रही है, और अब उसे सारी सचाई पता चल चुकी थी, अब वो वापस जाने लगती है, लेकिन बीज में उसे अपने डाट की आत्म हमें अपने पापों की गलतियों का अपनाना होगा, तब ही हम यहां से बहाँ निकल पाएंगे, तो जियोर्च कहता है कि मैं अपने छोटी भाई की मौत का जिमदार खुद को मानता हूं, वहीं जन कहता है कि मुझे एक बेटा हुआ है, लेकिन मैंने उसे कभी अपना है न जाननी थी, ऐसा कुछ भी होता है क्योंकि इसके लिए मेरे डाड ने खुद की जान दे दी, शायद यहीं वज़ा हो सकती है कि स्टोन की पावर और वो फेक स्टोन स्कारलेट को मिला, क्यों उसे कभी किसी चीज का लालिच नहीं था, वो बस सच जानना चाहती थी, इस कहा हो सकती है जो इनसान को अमर बना सके नीचे कॉमेंट करें जरूर बताएगा, मिलते हैं आप से लिए मैं थैंक यू सो मुच वाचिंग, पीस आओ